इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि python को कैसे यूज़ किया जाता है to create a vector, to create a matrix और नमपाई लाइब्रेरी किस तरीके से यूटिलाइज़ की जा सकती है। जहां से हमने python की कोडिंग फॉर data science छोड़ी थी इस पूरे छः माह के कोर्स में, आज वहीं से स्टार्ट करने वाले हैं और नमपाई के अंदर हम डिफरेंट किस्म की अरेज और मैट्रिसेस को देखेंगे कि हमने किस तरीके से पहले बनाए थे और अब उनसे आगे हम चलेंगे। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। ये स्क्रीन आपके सामने आ चुकी है। सो नंबर फाइव मैथमेटिक्स में जाके मैं एक नई नोटबुक बनाता हूँ, zero one linear algebra dot I P Y N B. ये मैंने नोटबुक बना ली है। अब इस नोटबुक के अंदर स्टार्ट पे मैं यहाँ पे एक कमेंट दे देता हूँ, Linear Algebra in Python. तो ये मेरा जो है ये टॉपिक है आज का, Linear Algebra in Python. मैं यहाँ से कर्नल साहब अपने python ई डी ए वाले सेलेक्ट कर लेता हूँ जहाँ पे हमने काम करना है, ठीक है। सो अब यहाँ से हम Linear Algebra को अच्छे से समझेंगे और python के अंदर परफॉर्म करेंगे। सबसे पहली चीज़, जब भी आप Linear Algebra की बात कर रहे हों उस वक्त दो तीन चीज़ों का आपने ख्याल रखना होता है। पहली चीज़ ये है कि वेक्टर्स क्या होते हैं, दूसरी ये है कि मैट्रिसेस क्या होते हैं, ठीक है, और सिस्टम ऑफ इक्वेशंस क्या होती हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ import numpy as N P, बिस्मिल्लाह as N P जैसे हम लिखते हैं कोडिंग के अंदर, तो ये हमारे पास नमपाई की लाइब्रेरी जो है वो इंपोर्ट हो गई है। अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं आ रही तो आपको पिछले लेक्चर्स देखने पड़ेंगे and then you can see कि आपके पास क्या चीज़ जो है वो बन रही है। अब यहाँ पे जो अगली चीज़ है, मैं कोफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स बनाऊंगा ए का, यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स नहीं, कोएफिशिएंट मैट्रिक्स ए, जो हमारा पहला होता है सिस्टम ऑफ इक्वेशन के अंदर कोएफिशिएंट मैट्रिक्स, वो हम बनाएंगे which is A is equal to N P dot array, और इसके अंदर हम कोएफिशिएंट ऑफ मैट्रिक्स की वैल्यू लिखेंगे। मैं यहाँ पे जो मैट्रिक्स बनाता हूँ उसको डबल डायमेंशन का बनाता हूँ। ऑब्वियसली मैट्रिक्स हमारे पास डबल डायमेंशन का होता है। एक की वैल्यू है दो और तीन, और दूसरे की वैल्यू मेरे पास हो जाएगी five and seven, five comma seven, ठीक है। सो ये मेरे पास दो वैल्यू हो गई और ये मेरे पास एक मैट्रिक्स आ गया जिसका नाम है ए, ठीक है। और ए को अगर देखा जाए तो ये यहाँ पे आपके पास इसकी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन क्लियरली आ जाएगी। मैं इसको जूम आउट करता हूँ थोड़ा सा, like this. Now you can have a look के हमारे पास जो टू थ्री फाइव सेवन ये चार डिजिट्स का एक मैट्रिक्स बन गया है। तो इसका मतलब है नमपाई को यूज़ करके हम कोई भी मैट्रिक्स बना सकते हैं। ये मैट्रिक्स जो मैंने बनाया है ये टू बाई टू का मैट्रिक्स है, टू बाय टू मैट्रिक्स, ठीक है। इसी को हम टू डायमेंशन या डबल डायमेंशन अरेज भी बोलते हैं, ठीक है। सो अभी हमने इसको मैट्रिक्स बोला है क्योंकि टू बाई टू का डबल डायमेंशन का भी यही मतलब है कि टू कॉलम्स टू रोज। यहाँ पे आपको क्लियर हो गया। अब हमने बनाना है जो हमारा दूसरा मैट्रिक्स होता है which is constant matrix भी, कॉन्स्टेंट्स, कांस्टेंट मैट्रिक्स बी, बी हमने बनाना है क्योंकि A X is equal to B होता है, ठीक है। सो बी जो हम बनाएंगे यहाँ पे उसको हम बनाते हैं, से फॉर एग्जांपल मैं सिंपली जो मेरे पास सजेशन आ रही थी उसी को फॉलो करता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे एट कॉमा ट्वेंटी ये इस तरीके से बी को बनाता हूँ। बी क्यों मैंने ऐसे बनाया, ये आपको भी पता है कि बी जो है हमारे पास वो बेसिकली वन डायमेंशन है, यानी कि एट और ट्वेंटी दो वैल्यूज़ लिखी जाती हैं, ठीक है। ये आ गया हमारे पास एट एंड ट्वेंटी। देन हमने क्या करना है, एक्स के लिए सॉल्व करना है, एक्स के लिए सॉल्व करना है। अब आप परेशान हो रहे होंगे कि यार ये एक्स के लिए सीधा हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो मैं अभी आपको बताता हूँ। इस मैट्रिक्स में जो कारनामा चल रहा है वो कुछ इस तरीके से है। ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कि जो हमने काम मैट्रिक्स के ऊपर करना है वो क्या है, ठीक है। सबसे पहली बात, जब हम कोई भी एक इक्वेशन लिखते हैं तो उसके बाद हमारे पास एक्स को हमने रिजॉल्व करना होता है। तो यहाँ पे अगर इक्वेशन है हमारे पास टू, सॉरी इक्वेशन है जी हमारे पास two x plus three y is equal to eight, और यहाँ पे है five x plus four y is equal to twenty, ठीक है। ये मेरे पास एक सिस्टम ऑफ इक्वेशन आ गया। तो हम मैट्रिक्स बनाते हैं टू फाइव थ्री एंड फोर, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास आ जाता है एक्स एंड वाई, ठीक है, और फिर इज इक्वल टू बी आ जाता है हमारे पास एट एंड ट्वेंटी। तो हम इन तीनों को नाम देते हैं बाकायदा, जैसे हमने इसको दिया था ए का मैट्रिक्स ए, इसको दिया था एक्स का, इसको देते हैं हम बी का, ठीक है। तो मैंने यही काम किया, बी बनाया है, ए बनाया है और एक्स बनाया है। अगर आप गौर करें यही काम है ना, टू थ्री और फाइव फोर करना था मैंने, सॉरी सेवन कर दिया उसको, उसको फोर करना है। मैं दोबारा से इसको सेट, सेट कर देता हूँ लाइक दिस। ये मेरे पास आ गया और ये मेरे पास एट एंड ट्वेंटी आ गया, ठीक है। ए और बी हमने यहाँ पे डिज़ाइन किया जो मैंने यहाँ पे आपको बताया, राइट। ए और बी जब आप बना लेते हैं फिर उससे आगे आपने कैसे मूव करना है, now we will see that. X जो है हमारे पास आपको पता है एक्स और वाई आ जाता है। हमने क्या करना है, अब सॉल्व फॉर एक्स करते हैं। सॉल्व फॉर एक्स, एक्स के लिए सॉल्व करने के लिए आप सिंपली क्या करेंगे, एक्स लिखेंगे is equal to N P यानी कि NumPy dot linear algebra, linear algebra dot solve. हम सॉल्व करेंगे किस चीज़ को, ए कॉमा बी को। तो ये जो हमारे पास एक लाइन लिखी आती है ये एक्स के लिए हमें सोल्यूशन दे देगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक्स क्या है हमारे पास, ये पूरे का पूरा वेक्टर, सॉरी जो हमारे पास एक्स आर है ये पूरे का पूरा हमारे पास आप इसे कह सकते हैं कि एक वेक्टर है, या आप इसे टू बाय वन का मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं। सो जो सेकंड मैट्रिक्स है जिसे हम एक्स बोल रहे हैं उसको हमने यहाँ पे सॉल्व करना है। जैसे हम इसको सॉल्व करते हैं ये हमें फोर और ज़ीरो की वैल्यू देता है, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास वैल्यू है that is four and zero. That also means कि हमारे पास जो x है वो फोर में होगा, y हमारे पास ज़ीरो होगा। और जैसे हम इनकी वैल्यूज़ इनपुट करेंगे तो हमारे पास जो आंसर है वो आ जाएगा, ठीक है। मतलब ये वो फिर इस इक्वेशन जो हमने वहाँ पे लिखी थी उसको मैं यहाँ पे भी लिख देता हूँ, जो इक्वेशन हमने वहाँ पे लिखी थी। सो हमारे पास उस इक्वेशन का आंसर आ जाएगा। ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है, hopefully I can write it that here as well, sorry, ये जो इक्वेशन है ये हमारे पास इसका भी आंसर आ सकता है, is equal to eight and second one is equal to twenty. This is how you can solve in using NumPy, ठीक है। सो ये हमारे पास सिस्टम ऑफ इक्वेशन आ जाती है। इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन की बेस पे we can resolve many things related NumPy, right जी, यहाँ पे इस तरीके से। सो, हमारे पास x जब आ गया, इसका मतलब जो पहली क्वांटिटी है इसमें वो x है, जो दूसरी है हमारे पास y है। तो सिंपली हम इस तरीके से इक्वेशन को रिजॉल्व कर लेते हैं और हमारे पास जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है वो फ़ौरन से रिजॉल्व होके हमारे सामने आ जाती है। एंड इतना आसान है। तो जो ऑपरेशंस आपने परफॉर्म किए हैं ना, यहाँ पे ऑटोमेटिकली नमपाई आपको परफॉर्म करके दे रही है। अब नमपाई क्या है, जो मैंने आपको पहले भी बताया, यहाँ पे आप नमपाई पे लिखें, गूगल पे जाके नमपाई लिखें। नमपाई लिखने के बाद आपके पास एक लाइब्रेरी ओपन होगी जिसका नाम है न्यूमेरिकल python. न्यूमेरिकल python जो है ये बेसिकली लाइब्रेरी है जिसके अंदर मैथमेटिक्स के सारे के सारे कोड्स जो हैं, फंक्शंस जो हैं वो ऑटोमेटिकली बने हुए हैं। So you don't need to write each and everything, और सारा कुछ यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया, समझ आ गई बात की कंप्यूटेशन में हम किस तरीके से इनको रिजॉल्व करते हैं, ठीक है। सो ये बेसिक इक्वेशन यानी कि बेसिक सिस्टम ऑफ इक्वेशन हम इस तरीके से रिजॉल्व कर लेते हैं और हमारे पास x की वैल्यू आ जाती है। इतना ही आसान है python को यूज़ करना। यही इक्वेशंस जितनी बड़ी होती जाएंगी उतना आसानी हमारे साथ python को यूज़ करके आ जाएगी। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में चलते हैं।